Good morning all of you. आज इस वीडियो में हम BHU PET 2019 के LPP या Optimization theory के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। इससे पहले हमने BHU PET के linear algebra, abstract algebra, ODE, PD और लाप्लास ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशन सॉल्व कर लिए थे। इस वीडियो में हम LPP के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। Let's see first question, which of the following set is convex set. अपने को फोर सेट गिवन है और बताना इनमें से कौन सेट कॉन्वेक्स सेट है। चलिए कॉन्वेक्स सेट की डेफिनेशन क्या बोलती है सबसे पहले तो हम ये देखते हैं। अगर एक्स कोई सेट है तो इसको कॉन्वेक्स सेट कब बोलेंगे? अगर इनमें कोई भी दो पॉइंट उठाओ और उनके बीच में एक सीधा स्ट्रेट लाइन खींच दो, अगर वो स्ट्रेट लाइन उसी सेट के अंदर बिलोंग करे तब हम बोल सकते हैं वो लाइन, वो सेट क्या होगा, convex set. This means for all x y belongs to X, line segment joining point x and y, this belongs to X for some lambda belongs to 0 1। ये किसको रिप्रेजेंट करता है? Line segment joining two points x and y. अगर किसी भी दो पॉइंट के मध्य खींची गई लाइन उसी सेट के अंदर बिलोंग करे तो वो कॉन्वेक्स सेट। ये सिंपल से डेफिनेशन है। अब इनको क्या देखेंगे हम, डायग्राम बनाकर देख लेंगे। अगर कोई दो पॉइंट ऐसे मिल गए कि जिन उनको मिलाने वाला लाइन उस सेट के अंदर नहीं है तब हम बोल सकते हैं कि वो सेट कॉन्वेक्स सेट तो नहीं हो सकता, राइट। चलिए फर्स्ट ऑप्शन को देखते हैं। ये क्या है, x square plus y square is equal to four. एक सर्किल है, ये लो जी हमने एक सर्किल बना दिया। सर्किल मामला थोड़ा बांका जरूर है, ठीक है। सेंटर जीरो जीरो है और रेडियस कितनी है इसकी, टू, राइट। कौन कौन से पॉइंट है इसमें, ये वाले जो इसके सरकमफ्रेंस पे पॉइंट है वो इस सेट में है। एक पॉइंट ये उठा लिया, एक पॉइंट ये उठा लो, इनके बीच में स्ट्रेट लाइन खींच दो। क्या ये लाइन इस सेट का मेंबर है? नहीं है, नहीं है। इसका मतलब कॉन्वेक्स सेट नहीं हो सकता क्योंकि अपनी कंडीशन फुलफिल नहीं करी। सेकंड वाला देखिए, डायग्राम और डेफिनेशन दो चीज याद रखो, इस टाइप के क्वेश्चन तुरंत हो जाएंगे, सेकंडों में हो जाएंगे। ये क्या बोल रहा है, minus x plus y greater than equal to three, तो x is equal to minus three, y is equal to three. ये अपना इधर वाला रीजन है, राइट। सेकंड वाला क्या बोल रहा है, x minus y, x is equal to three, y is equal to minus three.
Zero zero not. Hmm, second वाला इधर वाला रीजन बता रहा है, राइट, कि वे सभी एक्स वाई जो इस लाइन के इधर हो, वे सभी एक्स वाई जो इस लाइन के इधर हो, और वो क्या बोल रहा है, एक्स और y greater than equal to zero, this means ये वाला रीजन बता रहा है, ये तो ये वाला रीजन बता रहा है। तो हमारा अभीष्ट रीजन कौन सा आ गया, एक तो ये वाला आ गया और दूसरा ये वाला आ गया, राइट। अब देखो एक पॉइंट यहाँ से लो, एक पॉइंट यहाँ से लो, इनको मिलाओ, क्या ये लाइन सेगमेंट इन सेट के भीतर है क्या? क्या ये लाइन सेगमेंट इस सेट के अंदर आता है या नहीं आता है? सेट के अंदर तो नहीं आ रहा, इसका मतलब कंडीशन फुलफिल नहीं कर रही, तो कॉन्वेक्स सेट नहीं है। कुल मिलाकर अपनों को ऐसी लाइन बनानी है जो इस सेट के बाहर जाए तो उसको हम डिस्कार्ड कर सकते हैं। थर्ड वाला देखिए, थर्ड वाला क्या बोल रहा है, absolute value of x less than equal to two, this means ये वाला रीजन, एक्स ये है, x is equal to two, x is equal to minus of two and y, y less than equal to one, तो ये लो जी y less than equal to, y is equal to minus one, y is equal to plus one. तो अपना ये वाला रीजन बन गया, ये अंदर वाला जो अपना एक रेक्टेंगल बन गया, राइट। ये तो अपना कॉन्वेक्स सेट है, क्यों? कोई भी पॉइंट लो उनको आपस में मिला दो स्ट्रेट लाइन से, वो इसी के अंदर बिलोंग करेगा। कोई भी दो आर्बिट्रेरी पॉइंट ले लो, उनको मिलाओ, इसी सेट के अंदर बिलोंग करेगा। दिस मीन्स ये कब है अपने एक कॉन्वेक्स सेट, राइट। ठीक है, तो ये कॉन्वेक्स सेट हो गया, अपने को कॉन्वेक्स सेट ही पूछा था, तो अपना सी ऑप्शन राइट हो गया। अब ये भी बता देते हैं कि ऑप्शन राइट क्यों नहीं होगा, ताकि अपना ये कॉन्वेक्स सेट का कंसेप्ट क्लियर हो जाए। इसको मिटाते हैं। आपको जब कॉन्वेक्स सेट के क्वेश्चन लगाते हो तो डायग्राम और डेफिनेशन दो चीज ध्यान में रखो। ये क्या बनेगा, एक्स स्क्वायर, ये y is equal to zero, तो x is equal to plus minus root three, y is equal to three, ये वाला यही है। हम्म, x is equal to zero तो y is equal to three, ये कुछ इस टाइप से बनेगा। कौन से पॉइंट होंगे इसमें, ये बाहर वाले पॉइंट होंगे, राइट। जो भी पॉइंट है ये बाहर वाले, इसका रीजन क्या होगा, ये वाला, ये अंदर वाला एक्सक्लूड होगा। अब देखिए एक पॉइंट यहाँ से ले लो, एक पॉइंट यहाँ से ले लो, उनके बीच में स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करो। क्या ये स्ट्रेट लाइन, क्या ये स्ट्रेट लाइन इस सेट में कंटेन करती है? नहीं करती है, इस सेट से बाहर जा रही है। क्यों? ये रीजन तो इस सेट में है ही नहीं, इसका मतलब ये भी कॉन्वेक्स सेट नहीं है। तो कॉन्वेक्स सेट में क्या करोगे, डायग्राम बना लो, डेफिनेशन लगा दो, स्ट्रेट लाइन ऐसी खींच दो तो सेट से बाहर जाने का, बाहर जाए तो उसको हम डिस्कार्ड कर सकते हैं, जो बचे वो ऑटोमेटिक हो ही जाएगा, राइट। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Next question, the convex hull of set given below. ये अपने को एक सेट गिवन है, इसका अपने को कॉन्वेक्स हल पूछा है। तो सबसे पहले बात आती है कि कॉन्वेक्स हल होता क्या है, व्हाट इज कॉन्वेक्स हल। तो कॉन्वेक्स हल की डेफिनेशन क्या होती है, ये किसी सेट का होता है। अगर x कोई सेट है और x का कॉन्वेक्स हल h है, h क्या है इसका कॉन्वेक्स हल, तो h क्या होगा, h is smallest smallest convex set containing x। इसका मतलब x को कंटेन करने वाला छोटे से छोटा जो भी कॉन्वेक्स सेट होगा वो क्या होगा, इसका कॉन्वेक्स हल। इसका मतलब पहले तो अपने को जरूरत क्या पड़ेगी कि जो सेट है वो गिवन क्या है। चलिए पहले तो देखते हैं सेट क्या गिवन है। ये बोल रहा है एक्स वाई प्लेन में वे सभी बिंदु जो ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो हो, x greater than equal to zero, y greater than equal to zero, this means ये फर्स्ट क्वाड्रेंट के पॉइंट होंगे। अब फर्स्ट क्वाड्रेंट के कौन पॉइंट होंगे, x less than equal to one and y is also less than equal to one. This means x greater than equal to zero less than equal to one. ये लो जी, x is equal to one यहाँ है और y is equal to one यहाँ है, तो ये y यहाँ से यहाँ तक, x यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। ये अपना क्या बन गया है कि स्क्वायर बन गया, राइट, ठीक है। अब एक चीज़ और देखिए, अगर x हमारा, x क्या है, कॉन्वेक्स सेट है, x कॉन्वेक्स सेट है, तो इसको कंटेन करने वाला स्मॉलेस्ट कॉन्वेक्स सेट कौन होगा, यही होगा। दिस मीन्स अगर x कॉन्वेक्स सेट है तो x इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, h हो जाएगा। तो इस केस में क्या होगा, ये इस, इसका कॉन्वेक्स हल यही खुद ही हो जाएगा। दिस मीन्स ये क्या है, जीरो वन, ये वाला क्या है यहाँ से यहाँ zero one. This means this is product of zero one into zero one. ये रहा अपना ए वाला राइट हो जाएगा। सेकंड वाला बोल रहा है कि ये संपूर्ण फर्स्ट क्वाड्रेंट होगा। थर्ड वाला ऑप्शन बोल रहा है कि ये राइट हाफ प्लेन हो जाएगा, लेकिन ये नहीं होगा, क्यों, केवल इतना ही होगा, ठीक है। इसी प्रकार फोर्थ वाला भी डिस्कार्ड हो जाएगा। अब थोड़ा कॉन्वेक्स हल के बारे में एक एग्जांपल और बता देता हूँ। अगर अपने पास कोई सेट हो इस टाइप से, इस टाइप से कोई सेट हो, ये अपना सेट है, इसका कॉन्वेक्स हल क्या होगा, एज। अब देखो जो भी पॉइंट कॉर्नर वाले पॉइंट है, कॉर्नर जहां अपना ये कॉर्नर है, उन पॉइंट को आपस में मिला दो। इस कॉर्नर को इससे मिला दिया और, और तो सभी आपस में मिले हुए हैं, ठीक है। तो जो कॉर्नर को मिलाने पर जो सेट बनता है एक्चुअली वो कॉन्वेक्स सेट हो जाता है। आप देख भी सकते हो, मतलब अगर इस में, इस सेट में ये वाला पार्ट जोड़ दें, ये वाला, तो ये एक कॉन्वेक्स सेट हो जाएगा, राइट। दिस मीन्स ये संपूर्ण टोटल क्या हो जाएगा अपना एच। तो इसका कॉन्वेक्स हल किसका, इस सेट का, इस सेट का कॉन्वेक्स हल कौन होगा, ये वाला हो जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार से आप देखो ये दे दे आपको एक सेट, ये दे दिया आपको गिवन है कि इसका कॉन्वेक्स हल क्या होगा। तो क्या करना है, जो भी कॉर्नर है इनको मिला दो, ये मिला दिया, ये आपस में मिला दिया, तो कॉर्नर पे मिलाने पर ये जो बीच वाला एरिया इसमें कंटेन कर लो तो एक कॉन्वेक्स सेट बन जाएगा और ये क्या हो जाएगा, इसका कॉन्वेक्स हल हो जाएगा, राइट। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्ड और फोर्थ दोनों ही एक ही कंसेप्ट पर बेस्ट क्वेश्चन है। सबसे पहले थर्ड को देखते हैं। One of the extreme point of the set x is equal to all those point x y in R two plane such that x minus y greater than equal to 0, x is less than equal to 5 and x plus 2y less than equal to 4। Means वे सभी x y जो इन तीनों कंडीशन को सेटिस्फाई करते हैं वही सेट x में आएंगे और इस सेट का एक्सट्रीम पॉइंट अपने को ज्ञात करना पड़ेगा। चलिए ठीक है, तो सबसे पहले तो हम एक्सट्रीम पॉइंट होता क्या वो देख लेते हैं। एक्सट्रीम पॉइंट अगर हम साधारण भाषा में बोलूं आपको तो आप बोल सकते हो इसको कॉर्नर पॉइंट या शार्प एज पॉइंट, ये साधारण भाषा में ये भी बोल सकते हो, ठीक है। अगर कोई हमारे पास सेट ये है या कोई रीजन है हमारे पास, ये वाला, ये वाला रीजन है हमारे पास, ठीक है, तो इसमें देखो आप जब LPP पढ़ते हो ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम, तो उसमें एक्सट्रीम पॉइंट या कॉर्नर पॉइंट कौन से लेते हो, ये वाले जिस पर फंक्शन की वैल्यू चेक करते हैं। यहाँ देखो सारा पेज मिल रहा है, ये रहा सारा पेज, ठीक है। तो ये वाले पॉइंट क्या है इसके, एक्सट्रीम पॉइंट। अब और इसकी डेफिनेशन बता देता हूँ। अगर कोई पॉइंट एक्स किसी सेट का एक्स नोट किसी सेट का एक्सट्रीम पॉइंट है तो एक्स सेट के किसी भी दो पॉइंट को जोड़ने वाली लाइन का हिस्सा नहीं होगा। दोबारा से सुनने सुनिएगा, अगर एक्स इस सेट एक्स का मेंबर है और एक्स एक्सट्रीम पॉइंट है, एक्स एक्सट्रीम पॉइंट है या कॉर्नर पॉइंट है, तो एक्स सेट के किन्हीं भी दो पॉइंट को जोड़ने वाली लाइन का हिस्सा नहीं होगा। ये देख लीजिए, क्या ऐसी लाइन खींची जा सकती है जो ये पॉइंट एक्स नोट है इसके बीच का हिस्सा हो? अगर हम लाइन खींचे ऐसे तो लाइन का लास्ट पॉइंट आएगा, लाइन के बीच में तो नहीं आएगा। सिमिलरली ये वाला भी लाइन के बीच में नहीं आएगा, कॉर्नर पे आएगा। दिस मीन्स अगर एक्स नोट एक्सट्रीम पॉइंट है तो ऐसे कोई भी दो पॉइंट एग्जिस्ट नहीं करेंगे कि जिनके बीच में लाइन खींचे और एक्स नोट क्या आ जाए, इसके बीच का पॉइंट आ जाए। This means they doesn't exist x y, x is not equal to x naught, y is not equal to x naught belongs to x such that x belongs to line segment lambda x plus 1 minus lambda y। अगर x कोई सेट है तो इसका एक्सट्रीम पॉइंट, अगर x नॉट है, x नॉट इसका एक्सट्रीम पॉइंट है तो x naught doesn't belongs to line segment joining two point x and y where lambda belongs to 0 1। 0 1 means lambda 0 1 से होने का मतलब क्या है, अगर ये पॉइंट x है और ये y है, अगर ये पॉइंट x है और ये पॉइंट y है तो ये जो लाइन सेगमेंट है इनके बीच वाला ये होगा, इसमें न तो x होगा न y होगा। दिस मीन्स x नॉट यहाँ अब लाई नहीं करेगा, इन दोनों के बीच में लाई नहीं करेगा। ठीक है, अब चलिए चेक करते हैं कि ये वाला पॉइंट इसका एक्सट्रीम पॉइंट होगा या नहीं। पहले तो रीजन बना लेते हैं ये वाला कि कौन रीजन गिवन है। X minus y greater than equal to zero, this means ये अपना x is greater than equal to y, तो x is greater than equal to y, this means ये वाला रीजन हो गया इधर वाला। ठीक है, right. X less than equal to five, ये लो जी, x is equal to five less than equal to five means ये इधर वाला रीजन हो गया। X plus two y less than equal to four, x is equal to four, y is equal to two, तो अपना ये वाला रीजन हो गया लेस देन इक्वल टू फोर, ये वाला।
ठीक है, कौन सा होगा? ये वाला इसका कॉमन रीजन होगा, ये वाला। क्यों? X is greater than equal to zero and y is also greater than equal to zero, तो ये वाला इसका कॉमन रीजन हो गया। दिस मीन्स अपना एक्स सेट क्या है? ये वाला। अब इसके एक्सट्रीम पॉइंट कौन कौन से हैं या कॉर्नर पॉइंट कौन कौन से हैं? एक तो ये वाला, एक ये वाला, एक ये वाला। इसके कोऑर्डिनेट क्या है? ये किसका इंटरसेक्शन है? इस लाइन का और इस लाइन का। तो इसके कोऑर्डिनेट पॉइंट क्या होंगे? Four by three, four by three. इसके कोऑर्डिनेट क्या होंगे? जीरो जीरो। और इसके कोऑर्डिनेट क्या होंगे? इसके कोऑर्डिनेट होंगे zero and four, right. This means इसके एक्सट्रीम पॉइंट कौन कौन से हैं? Four by three, four by three, four zero and zero zero. इनमें से देखो कौन सा पॉइंट आ रहा है? जीरो जीरो वाला आ रहा है, रिमेनिंग नहीं आ रहा है। अब देखो क्या ये पॉइंट यहाँ कोई पॉइंट हो तो इसका एक्सट्रीम पॉइंट हो सकता है क्या? कॉर्नर पे तो है, मीन्स बाउंड्री पे तो है, लेकिन इसका एक्सट्रीम पॉइंट होगा या नहीं वो जो हम बता रहे हैं। ये एक लाइन खींचे, किसको मिलाने वाली? इस पॉइंट को और इस पॉइंट को, इनके बीच में ये पॉइंट लाई कर रहा है। दिस मीन्स इस बाउंड्री पर होने वाले इन तीन पॉइंट के अलावा कोई भी पॉइंट इसका एक्सट्रीम पॉइंट नहीं होगा। अब आते हैं फोर्थ क्वेश्चन पे। फोर्थ क्वेश्चन इसी कंसेप्ट पर आधारित है, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक्सट्रीम पॉइंट पर हर बार एग्जाम में ए, दो या एक क्वेश्चन तो जरूर ही आता है, तो एक्सट्रीम पॉइंट को थोड़ा ध्यान से देख लें। Which of the following set does have no extreme point? This means अपन को वो सेट चूज करना है जिसमें एक्सट्रीम पॉइंट न हो। पहले ये वाला देखते हैं, सभी का डायग्राम बना लेता हूं मैं। ए, ए का डायग्राम क्या है? अल्फा कोई आर का मेंबर है, पॉजिटिव भी हो सकता है नेगेटिव भी हो सकता है। हमने सपोज ये ले लिया, पॉजिटिव ले लिया, सपोज करो अल्फा ये है, ठीक है। वे सभी एक्स जो अल्फा से बड़े हैं, दिस मीन्स ये वाला रीजन आ गया, ये वाला पूरा रीजन इधर वाला, ठीक है। ये क्या है? ए है। अब बी बना लेता हूँ। बी क्या है? X greater than equal to zero, y greater than equal to zero. B ये वाला रीजन है, कौन सा? फर्स्ट क्वाड्रेंट वाला। ए तो ये वाला हो गया, बी फर्स्ट क्वाड्रेंट वाला रीजन हो गया। सी क्या है? सी सर्किल है, इसके अंदर वाले पॉइंट भी होंगे less than equal to. C कोई क्लोज सर्किल है, ये लो जी, सॉरी, ये लो जी सी हमने कोई सर्किल बना दिया, इसके सभी अंदर वाले पॉइंट भी है, इसके मेंबर, बाउंड्री वाले पॉइंट तो है भी, और इसके अंदर वाले पॉइंट, इनसाइड वाले पॉइंट भी इसके मेंबर। ये कौन है? सी है, राइट। इसका सेंटर क्या है? जीरो जीरो, रेडियस वन है। डी क्या है? डी देखो, वे सभी एक्स वाई जहाँ एक्स ग्रेटर देन जीरो है, y greater than equal to zero, less than equal to x. ये लो जी हमने डी बना दिया हमने। अब हमें आप ही बताओगे y less than equal to x, this means y is less than equal to x और x is greater than equal to zero. ये वाला रीजन आ गया इसमें, इधर वाला, ठीक है। अब हमने चार सेट बता दिया आपको, इन चार सेट में देख के बताइए क्या ऐसा कोई सेट है जिसका इंटीरियर पॉइंट न हो, सॉरी एक्सट्रीम पॉइंट या कॉर्नर पॉइंट न हो। ये वाला सेट है, इसका देखो ये वाला अपने को कॉर्नर पॉइंट मिल गया या एक्सट्रीम पॉइंट मिल गया। क्यों? इस सेट में ऐसे कोई भी दो पॉइंट नहीं है जिनको मिलाए और जो लाइन बने उनके बीच में आ जाए। कॉर्नर पॉइंट मिल गया जीरो जीरो, दिस मीन्स इस सेट का एक्सट्रीम पॉइंट है। अपने को क्या चाहिए? वो सेट चाहिए इसका एक्सट्रीम पॉइंट नहीं है। तो ये किसका था? डी का। डी वाला डिस्कार्ड हो गया, ठीक है। अब इसको देख लो, ए बार बी वाले को देख लो, बी वाला ये रहा, एक पॉइंट ये मिल गया जीरो जीरो वाला, एक्सट्रीम पॉइंट मिल गया, क्यों? कॉर्नर पॉइंट है, कॉर्नर पॉइंट मिला वही एक्सट्रीम पॉइंट, तो इसका भी खेला खत्म। इसमें हमने एक एक्सट्रीम पॉइंट मिल गया, तो बी भी इसका ऑप्शन नहीं हो सकता। अब बात करते हैं ए और सी की, यहाँ थोड़ा कंफ्यूजन चलता है। चलिए पहले सी की बात कर लेता हूँ। सी ये वाला है। अब देखो आप बोलोगे साहब कि इसमें तो कोई कॉर्नर है ही नहीं, हम कैसे बताएं कि ये एक्सट्रीम पॉइंट होगा या नहीं। हमने दो चीज़ बताई थी, या तो वो कॉर्नर पॉइंट हो, और कॉर्नर पॉइंट क्या होता है कि ऐसा सेट में कोई भी दो पॉइंट ना हो जिनके बीच में हम स्ट्रेट लाइन खींचे और स्ट्रेट लाइन के बीच में वो वाला पॉइंट आ जाए। ये पॉइंट इसका एक्सट्रीम पॉइंट होगा या नहीं चेक करते हैं। कॉर्नर तो नहीं लग रहा, अरे सर्किल है भैया, राउंड में है तो कॉर्नर का तो पता नहीं लगता। क्या हम ऐसी लाइन खींच सकते हैं कि इसके जिसके ये पॉइंट उसके बीच में आ जाए? एंड पॉइंट पर नहीं, बीच में आना चाहिए। इसका मतलब एक ऐसी लाइन खींचो इसके बीच में ये पॉइंट आना चाहिए। बीच में आए तो लाइन क्या जा रही है, बाहर जा रही है, राइट। इसका मतलब अगर ऐसी कोई लाइन खींचे जो इस सेट इस पॉइंट से होकर जा रही है तो वो क्या होगा, वो लाइन का ये पॉइंट क्या होगा, एंड पॉइंट होगा। दिस मीन्स अगर इस पॉइंट से होकर कोई भी लाइन खींचे तो ये पॉइंट क्या होगा, इसका लाइन का एंड पॉइंट होगा। इसका मतलब एक्सट्रीम पॉइंट तो है, एक्सट्रीम पॉइंट तो है, मीन्स कॉर्नर पॉइंट है। इसी प्रकार इसके प्रत्येक बिंदु क्या हो जाएंगे, इसके एक्सट्रीम पॉइंट। ध्यान रखना इस सर्किल के जो भी ये सरकमफ्रेंस वाले पॉइंट हैं, परिधि वाले बिंदु हैं, सभी बिंदु क्या होंगे इसके एक्सट्रीम पॉइंट। देखना मैंने बताया था एक्स नोट क्या होना चाहिए, इस टाइप से होना चाहिए, और ये लाइन पूरी, ये पूरी लाइन किस में होना चाहिए, सेट एक्स में। अगर ऐसा पॉसिबल हो, सॉरी एक्स नोट इससे बिलोंग नहीं करना चाहिए, X naught doesn't belongs to this line. अगर ऐसा पॉसिबल हो तो हम बोल सकते हैं कि ये एक्स नोट क्या होगा, इसका एक्सट्रीम पॉइंट होगा, ठीक है। तो ये सभी पॉइंट इसके क्या हो जाएंगे, एक्सट्रीम पॉइंट। लेकिन हमें कौन सेट चाहिए जिसके एक्सट्रीम पॉइंट ना हो, तो ये वाला भी डिस्कार्ड हो गया, बचा ये, ये तो ऑटोमेटिक होना है, कैसे होना है वो भी बता देता हूँ। इसमें ये वाले पॉइंट हैं, इधर वाले तो आपको पता नहीं होंगे, क्यों? अगर हम यहाँ कोई पॉइंट लेंगे तो ये लाइन खींच दी, ये लो एक्स, ये लो वाई, ये अपना एक्स नोट आ गया, इस लाइन के बीच में आ गया, ठीक है। एक्स और वाई कहाँ है, इसी सेट में है। एक ऐसी लाइन मिल गई जो एक्स नोट को अपने बीच में ले रही है, ये आप, ठीक है। तो इसका मतलब ये पॉइंट तो एक्सट्रीम पॉइंट या कॉर्नर पॉइंट नहीं हो सकता। अब बात आती है कि इस लाइन पे जो पॉइंट होंगे वो एक्सट्रीम पॉइंट होंगे या नहीं। ये लाइन क्या है, इसी सेट के अंदर है, सेट के अंदर है। अगर आप इस पॉइंट की बात करते हो तो मैं एक ऐसे लाइन दिखा दूंगा, ये वाला एक्स, ये लो अपना वाई, कि एक्स नोट क्या करेगा, इसके बीच में लाई करेगा और ये लाइन सेगमेंट इसी सेट के अंदर होगा। दिस मीन्स अपने को एक ऐसा लाइन सेगमेंट मिल गया जिसका एक्स नोट क्या है, एंड पॉइंट नहीं है। X naught is not end point of this line segment lying in the set, right. तो ये इसका कोई भी पॉइंट क्या होगा, एक्सट्रीम पॉइंट नहीं होगा, राइट। तो अपने को ऐसा सेट जिसका एक्सट्रीम पॉइंट नहीं है, ये सेट मिल गया, ये ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। एक्सट्रीम पॉइंट का एक क्वेश्चन जरूर आता है। एक्सट्रीम पॉइंट मीन्स या तो कॉर्नर पॉइंट या ऐसे कोई भी दो पॉइंट एग्जिस्ट न करे कि जिनको मिला, जिनको मिलाने वाली ओपन लाइन इनको कंटेन करे। ओपन लाइन मीन्स कि ये एंड पॉइंट एक्स और वाई से को हटा करके, दिस मीन्स एक्स नॉट इनके बीच का मेंबर नहीं होना चाहिए, तो क्या कहलाता है वो एक्सट्रीम पॉइंट, राइट। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Next question, consider the set of points 0 0 1 0 1 2 1 1 and 4 0 in expressing the boundary points as a convex combination of extreme points the value of lambda 1 lambda 2 and lambda 3, right. सबसे पहले तो जो पॉइंट्स गिवन है उनको हम प्लेन पे एक्सप्रेस करते हैं कि कौन कौन पॉइंट अपने को गिवन है। 0 0 1 0, ये अपना 4 0, राइट, ये अपना 1 1, ये अपना 1 2, यही पॉइंट गिवन है, राइट। ये हमने इंडिकेट कर लिया। क्वेश्चन को बोल रहा है ये पॉइंट्स गिवन है expressing the boundary points as convex combination, convex combination. अगर हम अगर हम x को v1, v2, vn इनके कॉन्वेक्स कॉम्बिनेशन में लिखते हैं तो नियम क्या बोलता है, x is equal to summation i is equal to 1 to n lambda i v i is equal to lambda 1 v1 plus lambda 2 v2 plus lambda n v n such that summation i is equal to 1 to n lambda i is equal to 1, अर्थात lambda 1 plus lambda 2 plus lambda n is equal to 1 and lambda i greater than 0 less than equal to 1 for all i greater than equal to 1 less than equal to 1। इसका मतलब अगर हम कॉन्वेक्स कॉम्बिनेशन लिखेंगे तो जो कोफिशिएंट आएगा उन कोफिशिएंट की वैल्यू 0 से 1 के बीच में होगी और उनका सम कितना होगा 1। तो वे सभी हम लेमडा वाई कैंसिल कर देंगे जिनका सम क्या हो 1 नहीं हो। इनका सम कितना है 1 है, पड़े रहने दो। इसका सम कितना है 1 बाई टू वन, वन हो गया, ये भी ये भी रहने दो। इनका सम कितना है 1 प्लस थ्री बाई फोर। लेकिन अगर कॉन्वेक्स कॉम्बिनेशन का नियम क्या बोलता है, जो भी अपने कोफिशिएंट हैं उनका सम कितना होना चाहिए 1 होना चाहिए। ये डिस्कार्ड हो गया और ये वाला 1 बाई टू ये भी डिस्कार्ड हो गया। इसका मतलब वैल्यू किस में होगी, इनमें और इनमें से होगी। बोल क्या रहा है, convex combination of extreme points. यहाँ देखो अगर हम इन पांचों पॉइंटों को मिलाकर एक कॉन्वेक्स सेट बना लें इनको आपस में हमने मिला दिया, राइट, ये लो जी मिला दिया, ठीक है। तो जो अपना सेट बन गया ये वाला, ये सेट क्या बना, कॉन्वेक्स सेट बना। इनके एक्सट्रीम पॉइंट, जैसा कि मैंने पहले भी बताया था, एक्सट्रीम पॉइंट या कॉर्नर पॉइंट कौन कौन से हैं, ये वाला ए, ये वाला एक्सट्रीम पॉइंट बी, ये वाला एक्सट्रीम पॉइंट सी। ये तीन पॉइंट कौन है इनके, एक्सट्रीम पॉइंट। बाउंड्री पॉइंट कौन सा है, जो पॉइंट बाउंड्री पे हो। पॉइंट ये वाला क्या बाउंड्री पे है, नहीं है जी, ये वाला बाउंड्री पे। इसका मतलब इस पॉइंट को इनके कॉन्वेक्स कॉम्बिनेशन में लिखेंगे, मीन्स वन जीरो को zero zero one two and four zero के हम कॉन्वेक्स कॉम्बिनेशन में लिखेंगे तो जो lambda one lambda two lambda three की वैल्यू क्या आएगी वो अपने को यहाँ लिख बतानी है, राइट। यही चलिए देखते हैं क्या करना है हमारे को। वन जीरो को lambda one zero zero plus lambda two one two plus lambda three four zero, इस प्रकार से लिखना है। तीनों का सम कितना आएगा, वन आना चाहिए। क्यों, कॉन्वेक्स कॉम्बिनेशन की डेफिनेशन बोलती है जी। इनकी वैल्यू क्या आएगी वही अपने को इनमें से बतानी है, ठीक है। Implies one zero is equal to, यहाँ से क्या आएगा, जीरो हो जाएगा ये, lambda two plus four lambda three two lambda two, right. यहाँ से देखिए implies two lambda two is equal to zero and lambda two plus four lambda three is equal to one. यहाँ से क्या आएगा, इम्प्लाइज, ये क्या इंप्लाई करेगा, lambda two zero, lambda two is equal to zero, lambda three ये जीरो हो गया तो lambda three is equal to one by four. तो लेमडा वन क्या हो जाएगा, और such that such that lambda one plus lambda two plus lambda three is equal to one. Why? Because अपने को कॉन्वेक्स कॉम्बिनेशन में लिखना है और कॉन्वेक्स कॉम्बिनेशन में कोफिशिएंट का सम कितना होना चाहिए, वन होना चाहिए। तो लेमडा टू और लेमडा थ्री की वैल्यू आ गई, तो lambda one is equal to one minus lambda two minus lambda three, this equal to one minus one by four is equal to three by four. This means lambda one equal to three by four, lambda two is equal to zero, lambda three is equal to one by four. ये अपने फर्स्ट ऑप्शन में आ जाएगा, तो सेकंड वाला भी डिस्कार्ड हो जाएगा। यहाँ देखो गौर क्या करना है, कॉन्वेक्स कॉम्बिनेशन, ये सिंपल अपना लीनियर कॉम्बिनेशन नहीं है, कॉन्वेक्स कॉम्बिनेशन है, right. Convex combination of extreme point of the value then the value of lambda one lambda two lambda three. किसका, एक्सट्रीम पॉइंट का। तो तीन चार कंसेप्ट काम में आ रहे हैं। पहले तो एक्सट्रीम पॉइंट क्या होता है जी, एक्सट्रीम पॉइंट मैंने पहले बता दिया था, कॉर्नर पॉइंट। कॉन्वेक्स कॉम्बिनेशन क्या होता है, किसको, बाउंड्री पॉइंट को एक्सप्रेस करना है, बाउंड्री पॉइंट्स। तो बाउंड्री पॉइंट अपना ये वाला, ये वाला तो है नहीं, ठीक है। तो अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
For the following LPP maximise three x one plus five x two such that अपने पास कंस्टेंट क्या है, x one plus x two less than equal to four, five x one plus three x two greater than equal to eight and both x one and x two are non negative और greater than equal to zero. Then the reduced cost coefficient for the optimal solution. इनमें से रिड्यूस्ड कौन कोफिशिएंट कौन है। चलिए सबसे पहले तो इसका हम डायग्राम बनाते हैं कि कंस्टेंट क्या क्या है, रीजन कौन सा है, किस में इस प्रॉब्लम को मैक्सिमाइज करना है। क्या बोल रहा है, x one plus x two less than equal to four, this means अपने को ये कोई रीजन बता रहा है। ये लो जी लाइन सीधा मान लो इसको आप, x one plus x two equal to four है, ये less than equal to four की बात कर रहा है, दिस मीन्स ये वाला रीजन। क्यों? क्योंकि जीरो जीरो पुट करके चेक कर लो, x one equal to x two is equal to zero, तो जीरो जीरो सेटिस्फाई कर रहा है, दिस मीन्स जीरो जीरो इस रीजन में होगा, तो ये वाला रीजन बता रहा है। सेकेंड वाला कंस्टेंट क्या बता रहा है, ये बता रहा है एट बाई फाइव, एक्स वन है एट बाई फाइव तो वन पॉइंट समथिंग हो जाएगा, ये रहा एट बाई फाइव जीरो, और ये बता रहा है eight by three, eight by three, ये कोई अनदर लाइन है, sorry five x one three x two is equal to eight, ये greater greater than equal to eight बता रहा है, दिस मीन्स इधर अपना ये वाला रीजन होगा, राइट। और ये और क्या बोल रहा है, एक्स वन और एक्स टू दोनों क्या है, नॉन नेगेटिव, दिस मीन्स ये वाला इधर से, ये वाला इधर से, तो अपना कॉमन रीजन कौन सा आ गया, ये वाला अपना कॉमन रीजन आ गया, ये वाला, बाकी सभी भगा दो, ये लो जी बाकी सबको भगा दिया हमने, ये वाला अपने पास कॉमन रीजन आ गया। अब इसमें देखो क्या बोल रहा है, द रिड्यूस्ड कॉस्ट कोफिशिएंट, इसका मतलब ये जो ऑप्टिमल सॉरी जो एक्सट्रीम पॉइंट आए इनमें से अपने अपने पास ऑप्टिमल Solution किस पॉइंट पे मिलेगा, ठीक है चेक कर लेते हैं। ये अपने पास एक्सट्रीम पॉइंट कौन कौन से आए, चार एक्सट्रीम पॉइंट आए, कौन कौन से, एक तो आया हमारे पास ये वाला, कितना कौन है, एट बाई फाइव जीरो, दूसरा क्या है फोर जीरो, तीसरा क्या है eight by sorry zero three by eight, और चौथा जीरो फोर, राइट। इस पे वैल्यू कितनी आएगी, क्योंकि ये ऑप्शन में नहीं है, ये ऑप्शन में भी नहीं है और ये ऑप्शन में भी नहीं है, तो एग्जाम में आप इनको देखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हम यहाँ देख देखकर बता रहे हैं कि मैक्सिमम वैल्यू किस पे आ रही है। जीरो, इस पे वैल्यू कितनी आएगी, five by sorry eight by five और जीरो पर एट बाई फाइव जीरो तो एट ती चौबीस by five, this is approximate four point zero eight, right, four point zero eight. ये वाला पाँच सौ का बीस, sorry four four point eight, and इस पे वैल्यू कितनी आएगी, पाँच सौ का सॉरी चार ती बारह, इस पे फिफ्टीन बाई एट यही आएगा, सॉरी ये कितना है एट बाई थ्री है, तो ये कितना हो जाएगा यहाँ एट बाई आठ पंच चालीस, ये चालीस forty by three is approximate thirteen point something, right. और ये वाला ट्वेंटी। अपने को क्या चाहिए, optimal solution means maximum value किस पॉइंट पे मिल रही है, फोर पॉइंट एट ट्वेल्व है थर्टीन ट्वेंटी, मैक्सिमम वैल्यू कौन ट्वेंटी, किस पॉइंट पे मिली जीरो फोर पे, तो अपना रिड्यूस्ड कॉस्ट कोफिशिएंट क्या आएगा जीरो फोर, ये अपना जीरो फोर इसका रिड्यूस्ड कॉस्ट कोफिशिएंट हो गया, राइट। कुछ नहीं किया, जो भी है डायग्राम, डायग्राम बना लो, डायग्राम से हमारे पास जो ऑप्टिमल रीजन आ जाएगा, ऑप्टिमल रीजन में अपने पास एक्सट्रीम पॉइंट आ जाएंगे और एक्सट्रीम पॉइंट को पुट करके चेक कर लो कि ऑप्टिमल Solution किस पॉइंट पे मिल रहा है और वही पॉइंट क्या होगा, रिड्यूस्ड कॉस्ट कोफिशिएंट, राइट। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Next question, for the following LPP maximise three x plus four y such that अपने को कंस्टेंट्स क्या गिवन है, x minus y less than equal to minus one, minus x plus y less than equal to zero, x y greater than equal to zero, then which of the following is true. अपने कोई LPP गिवन है उसके बेसिस पे बताना है इनमें से कौन सा ट्रू होगा। LPP and its dual both have solution, LPP and its dual both have no solution, only LPP have solution means LPP have but its dual not have solution, only dual has solution, इसका मतलब इसका ड्यूअल के पास Solution होगा और इसकी LPP Solution नहीं देगी। इनमें से कौन सा ट्रू है यह बताना है। पहले तो LPP का देखते हैं हम। LPP ये वाला है, इसका रीजन क्या होता है वो चेक कर लेते हैं। Minus x plus y less than equal to minus one, ये लो जी हमने बना लिया, वाई जी ये रहा, x is equal to minus one ये रहा।
ठीक है। ये कौन लाइन है, ये है x minus y is equal to minus one, ये लाइन है minus x plus y is equal to zero. This means ये अपने हो गया x is equal to y line है। इसका रीजन देखिए minus x minus y less than equal to minus one, this means ये अपना इसका रीजन ये है। ये कैसे पता किया, हमने पॉइंट जीरो जीरो पुट करके चेक कर लिया, जीरो जीरो इसको सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, इसका मतलब अपोजिट रीजन है ये वाला रीजन, ठीक है। सेकंड वाला देखिए minus x plus y less than equal to zero, this means इसका रीजन कौन सा आ रहा है, ये वाला रीजन आ रहा है, राइट। तो अभी रीजन क्या हुआ हमारे पास, क्या कहीं दोनों रीजन एक साथ मिलेंगे क्या, नहीं मिलेंगे। इसका मतलब एक्स वाई में किसी भी पॉइंट पर ये ऑप्टिमल Solution प्रोवाइड नहीं करेंगे। अगर कुछ हमारे को कॉमन रीजन मिलता फिर तो Solution निकालने की बात ही बनती, कुछ कॉमन रीजन नहीं मिल रहा है तो ऑप्टिमल Solution कहाँ से एग्जिस्ट करेगा। इसका मतलब LPP का Solution तो एग्जिस्ट कभी नहीं करेगा। तो देखो ये बोल रहा है LPP have solution, ये डिस्कार्ड कर दो। ये बोल रहा है LPP है Solution, ये भी डिस्कार्ड कर दो। अब अगर हम इसका ड्यूअल का चेक कर लेंगे कि इसका ड्यूअल का Solution एग्जिस्ट करता है या नहीं करता है, तब हम इन दोनों के बारे में बोल सकते हैं कि कौन सा लगाएं। लेकिन अगर आपको ड्यूअल का चेक ड्यूअल बनाना ना आए तो आप क्या करना, इनमें से कोई ना कोई एक ज़रूर टिक करना है। ये हम इसलिए बता रहे हैं कि फिफ्टी फिफ्टी पॉसिबिलिटी बनती है सही होने की क्वेश्चन। चलिए इसका प्राइमल क्या होगा, प्राइमल तो यही होगा, maximise three x plus four y, x minus y less than equal to minus one, minus x plus y less than equal to zero and x y greater than equal to zero. अब इसका ड्यूअल की बात करते हैं, ड्यूअल क्या होगा इसका, ड्यूअल, राइट। चलिए dual minimise, minimise minus W one plus zero W two, ये वाला minus one W one plus zero W two, ये आपको ड्यूअल निकालना तो आता होगा। इस आगे वाले क्वेश्चन में हम पूरा बता देंगे कि ड्यूअल किस प्रकार से निकालते हैं, राइट। अभी तो इतना देख लीजिए ड्यूअल क्या आता है इसका। सच दैट कंस्टेंट क्या आएंगे, omega sorry W one minus W two minimise है, this means greater than equal to three minus W one plus W two greater than equal to four, right. अब इसका अपन चेक करना है कि ड्यूअल Solution एग्जिस्ट करेगा नहीं करेगा। LPP का हमने ये वाला ऑप्टिमल रीजन के लिए बनाया था अगर आप, अब इसका बनाते हैं ड्यूअल का, राइट। चलिए ये अपना डब्ल्यू वन रहा, ये अपना डब्ल्यू टू क्या है, ये आएगा डब्ल्यू वन थ्री आ जाएगा, डब्ल्यू वन ये लो थ्री, डब्ल्यू टू आएगा माइनस थ्री, ठीक है, ये लो minus three, zero minus three and three zero, ये अपनी एक लाइन ये मिल गई। दूसरी वाली डब्ल्यू टू फोर आएगा, डब्ल्यू वन आएगा माइनस फोर, तो अपना एक लाइन ये बन जाएगा इधर से। अब रीजन कौन सा होगा, सॉरी ये लाइन पैरेलल होगी, ये लाइन हमेशा पैरेलल ही होगी, ठीक है। जीरो जीरो से सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, ये ऊपर ऊपर वाला रीजन चला जाएगा, जीरो जीरो इसको भी नहीं करा मीन्स ये वाला आ जाएगा। अगर जीरो जीरो होता, this means zero plus zero greater than equal to four, not possible, this means zero zero इस रीजन में नहीं आएगा, इसका मतलब रीजन इस लाइन के अपोजिट साइड में होगा। ये लाइन कौन सी है, ये region minus omega one sorry W one plus W two greater than equal to four, ये वाला रीजन है W one minus W two greater than equal to three. अब देखो रीजन कहीं भी इसका कॉमन पार्ट नहीं आ रहा है, मीन्स ऑप्टिमल रीजन एग्जिस्ट नहीं करता। सॉरी एक चीज़ और लिखनी थी, W one W two greater than equal to zero, ठीक है। कोई भी हमारे पास एक कॉमन रीजन या अबोनिस्ट रीजन नहीं मिल रहा है जिसके लिए हम Solution निकाल सके या इसको मिनिमाइज कर सके। इसका मतलब इसका ड्यूअल के पास भी Solution एग्जिस्ट नहीं करेगा, राइट। इसका मतलब इसका ड्यूअल भी Solution नहीं देगा, तो LPP and its dual have no solution, ये वाला डिस्कार्ड हो जाएगा, राइट। जब आप LPP वाला क्वेश्चन निकालो, कई बार क्या होता है ऑप्शन में ये वाला ऑप्शन नहीं मिलता है, ओनली ड्यूअल हैव Solution कुछ और मिल जाता है, नन ऑफ दीज, है ना। तो इससे आपको ये वाला आसानी से लगा सकते हो, राइट। इसमें कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट करके पूछिए। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Next question, the optimal assignment of the problem. ये अपने कोई प्रॉब्लम गिवन है, इसका अपने को ऑप्टिमल असाइनमेंट बताना है, राइट। करने का मतलब क्या है, ये ए बी और सी डी इनको आप कोई वर्कर मान सकते हो या मशीन मान सकते हो, और वन टू थ्री फोर इनको कोई काम मान सकते हो। ये बताता है कि ए ए मशीन ए काम को वन काम को एटीन आवर्स में करती है, ऐसा समझ सकते हो आप। ए मशीन काम टू को या वर्क टू को थर्टीन आवर में करती है, ए मशीन वर्क थ्री को थर्टी एट आवर में पूरा करती है। इसी प्रकार बी मशीन फर्स्ट काम को ट्वेंटी सिक्स आवर में, टू सेकंड काम को इतने आवर्स में, थर्ड को इतने आवर्स में। इस प्रकार से मतलब ये अपने को असाइनमेंट या प्रॉब्लम गिवन है, इसका अपने को पास Solution बताना है कि कौन से मशीन को कौन सा काम लोट किया जाए या कौन से इंसान को कौन सा काम लोट किया जाए ताकि अपना मैक्सिमम काम आ सके या लो कॉस्ट लो हो सके, राइट। चलिए देखते हैं। सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, इसका सिंपल सा मेथड है, रो Minimising the row, mini minimising the row, कुछ मेथड है, उस मेथड से करेंगे। सबसे पहले क्या करेंगे, जो रो है इनको मिनिमाइज करेंगे। इसका मतलब जिस भी रो में जो लिस्ट एलिमेंट है उसको सभी एलिमेंट से रिड्यूस कर देंगे या घटा देंगे। जैसे फर्स्ट रो में कौन एलिमेंट सबसे लिस्ट है, फर्स्ट रो में है ये वाला इलेवन, तो इलेवन को सभी एंट्रीज में से रिड्यूस कर देंगे। क्या आएगा, सेवन फिफ्टीन सिक्स जीरो। इसी प्रकार सेकंड वाले में से सबसे लिस्ट एलिमेंट कौन है, थर्टीन, ये एंट्री कितनी है थर्टीन, थर्टीन में सबको रिड्यूस कर दिया, क्या आएगा zero fifteen one thirteen. Similarly third row में से जो भी लिस्ट एलिमेंट है उनको सब में से रिड्यूस कर दिया, क्या आएगा फिफ्टीन, तो आएगा twenty three four three zero. Similarly ten सब में से घटा दो तो नाइन सिक्सटीन फोर्टीन जीरो। अब क्या करेंगे, मिनिमाइजिंग कॉलम, कॉलम मिनिमाइज क्यों कर रहे हैं, क्योंकि अपने के पास जो कॉस्ट है उसको मिनिमम बनाना है ताकि अपना मैक्सिमम काम हो सके या कौन से मशीन को कौन सा काम अलॉट किया जाए। अब जो ये मैट्रिक्स आई इनमें क्या करेंगे, जो भी कॉलम है कॉलम में सबसे लिस्ट एंट्री देखेंगे, कॉलम से सबसे कम एक संख्या कौन सी है उसको पूरे कॉलम में से घटा देंगे। इस कॉलम में जीरो जीरो सब में घटाया, यही चीज़ आ गई हमारे पास one two three four A B C D, right, यही आया सेम, तो सेवन जीरो ट्वेंटी थ्री नाइन। अब सेकंड कॉलम पे आ जाइए। सेकंड कॉलम में सबसे कम एंट्री कौन है, फोर है, पूरे कॉलम में से फोर को घटा दो, कितना आएगा इलेवन इलेवन जीरो ट्वेल्व है। सिमिलरली थर्ड कॉलम में से सबसे लिस्ट एंट्री वन, वन को पूरे कॉलम में से घटा दो, क्या आएगा five zero two thirteen. Similarly इसमें कौन है सबसे कम जीरो, तो जीरो का कोई फर्क नहीं पड़ेगा, सेम आ जाएगा।
अब देखो अपने को क्या करना है, एक आदमी या एक मशीन या एक इंसान एक ही काम कर सकता है, इसी प्रकार एक मशीन पर एक एक आदमी काम कर सकता है। अब देखिए फर्स्ट रो में कितने जीरो आ रहे हैं, एक ही जीरो है, तो इसको अलॉट कर दिया हमने। मीन्स जो पहला वर्कर है या पहला काम है वो कौन मशीन करेगी, डी मशीन करेगी, या डी मशीन को फर्स्ट काम अलॉट होगा। सेकंड वाले में आ जाओ, अब फर्स्ट रो में, फर्स्ट रो में इसके अलावा जितने रो है उनको काट दो, और ये जीरो जिस कॉलम में आया उस कॉलम में इसके अलावा जो भी जीरो है उनको काट दो, ये भी कैंसिल, ये भी कैंसिल। मतलब जिस जो अलॉट कर दिया मीन्स डी ये तो है नहीं कि ए काम भी कर लेगा और डी अपना थर्ड काम भी कर लेगा, डी अपना फोर्थ काम भी कर लेगा, ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। एक मशीन को एक ही काम अलॉट होगा, ये भी नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता जब ये काम अलॉट कर दिया तो, तो इसको भी हमने डिस्कार्ड कर दिया, राइट। अब इस पर आ जाइए सेकंड वाले पे। सेकंड वाले में क्या है, यहाँ हमारे को फर्स्ट में जीरो मिल गया, इसको अलॉट कर दो। इस कॉलम में जिसमें जीरो आ गया उस कॉलम में और रो में जितने भी जीरो है उनको हटा दो, इसको भी हटा दो, राइट। क्यों, एक को हमने काम टू अलॉट कर दिया, एक को काम टू अलॉट कर दिया तो काम टू दूसरे किसी को भी अलॉट नहीं हो सकता, तो ये भी डिस्कार्ड हो गया। अब देखो थर्ड वाला, थर्ड में आ जाइए, थर्ड में एक ही जीरो है, बाकी तो कट गया, तो ये वाला इस कॉलम में कोई जीरो नहीं है, इस रो में भी कोई जीरो नहीं है। इसका मतलब हमने क्या किया, डी को काम दे दिया क्या, जीरो, ये ये वाला फर्स्ट काम दे दिया, या फर्स्ट काम कौन मशीन को अलॉट हुआ, डी को, फर्स्ट काम डी मशीन को अलॉट हो गया। सेकंड काम ए को, सेकंड वर्क है ए मशीन को अलॉट हो गया। थर्ड वर्क ये बी मशीन को अलॉट हो गया, और जो बचा फोर्थ वर्क वो किसको हो जाएगा, सी मशीन को ऑटोमेटिक ही अलॉट हो जाएगा। तो ये वाला कौन ऑप्शन में है, first D, second A, third B, fourth C, अपना ऑप्शन बी में है, राइट। इस प्रकार से हम पहले रो को मिनिमाइज कर लेंगे, फिर जो हमारे पास मैट्रिक्स आएगा या सॉरी ये अपने पास टेबल बनेगी उसकी मदद से कॉलम को मिनिमाइज करके इसका आसानी से सॉल्यूशन फाइंड आउट कर सकते हैं। अपना बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। इस वीडियो में हमने एट क्वेश्चन लगा लिए हैं, सॉरी लाइट चला गया, तो एट क्वेश्चन तो इस वीडियो में हो गए हैं, और जो बचे हुए क्वेश्चन है वो पार्ट बी में करा देंगे एक दूसरा वीडियो बना करके, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर इन प्रकार के क्वेश्चन में आपको कोई दिक्कत हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। Thank you, thank you so much.